कृतगनता से बड़ा कोई कर्तव्य नहीं है मदद जीवन की एक ऐसी गटना होती है कि यदि आप करते हैं तो लोग बड़ी जल्दी भूल जाते हैं और यदि नहीं करते हैं तो बहुत संबल तक ये याद रखते हैं अपनी अच्छाई पर इतना भरोसा रखिए कि जो भी आपको खोएगा यकीनन वो रोएगा सफलता के लिए सिर्फ कल्पना ही नहीं सार्थक कर्म भी जरूरी है सीडियों को देखते रहना ही पराप्त नहीं है सीडियों पर चड़ना भी जरूरी है मनुश्य के पास सबसे बड़ी पुंजी अच्छे विचार हैं क्योंकि धन और बल किसी को भी गलत नहाँ पर ले जा सकते हैं किन्तु अच्छे विचार सदेवा अच्छे कारियों के लिए ही प्रेरित करेंगे वक्त ही अकेला बादशा है इनसान तो विरत ही घमन करता है आजकल सब खामोश है कोई आवाज नहीं करता सज बोल कर कोई किसी को नाराज नहीं करता इनसान वही श्रिष्ट है जो बुरी स्थती में फिसले नहीं एवं अच्छी स्थती में उच्छले नहीं नफरत करके क्यों बढ़ाते हो एहमियत किसी की माप करके शर्मिंदा करने का तरीका भी तो कुछ बुरा नहीं जीवन ऐसा हो जो संबंदों की कदर करे और संबंद ऐसे हो जो याद करने को मजबूर कर दे दुनिया के रहन बसेरे में पता नहीं कितने दिन रहना है जीत लो सक्के दिलो को बस यही जीवन का गहना है लोग कहते हैं दुख बुरा होता है जब भी आता है रुलाता है मगर हम कहते हैं दुख अच्छा होता है जब भी आता है कुछ सिखाता है सच्ची मानवता की सोच हमेशा यही होंगी की मुझे मिला हुआ दुख किसी को नहीं मिले और मुझे मिला हुआ सुख सब को मिले अगर एक प्रतिशत संभावना दिख रही है तो सौ बार कोशिश करें संभावना से परिणाम के रास्ते खुलते जाएंगे कुशी या परिशानी हालाच से कम खयालाच से अधिक होती है कभी फकीर कभी शाग तो कभी दिलनशी की तरह जिन्दगी रोज हमसे मिलती है अजनभी की तरह जब भी किसी ज़रुमत मन की आवाज आप तक पहुचे तो परमात्मा का शुक्रों के रदा किजिए क्योंकि उसने किसी की मदद के लिए आपको चुना है वरना परमात्मा के लिए तो अकेला ही काफी है मा की ममता और पिता की च्छमता समझना असान नहीं है और जो समझ गया उसकी जीत निश्चित है रखलो आईने हजार तसली के लिए पर सच के लिए तो आके मिलानी पड़ेंगी खुझ से भी और खुदा से भी वक्त का छोड़ देने चाहिए कुछ उल्जनों के हल बेशब जवाब देर से मिलेंगे मगर ला जवाब मिलेंगी यादे ही तो जिन्दगी का खजाना है बाकी तो सब को खाली हाथी जाना है सुख पाने के लिए हम इच्छाओं की कतार लगाएं या आशाओं के अंबार परन्तु सुख का ताला केवल संतुष्टी की चाबी से ही खुलता है मन को समझाने वाली मा और बविश्य पहचानने वाला पिता यही इस दुनिया के दो मात्र जोतिशी है इंसान का बड़पन उसकी हैसियत नहीं उसकी इंसानियत तै करती है परिचे एवं पहचान दोनों ही भिन्न हैं क्योंकि परिचे में आवरण है और पहचान में व्यक्तित्व की सुगंद हैं खो देने के बाद पता चलता है कि कितना कीमती था समय व्यक्ति और संबन्द अपने आज को यह सोच कर बरबाद मत कीजिए कि मेरे पास बहुत सारे कल हैं हवाई अगर मौसम का रुख बदल सकती है तो दुआएं भी मुसीबत के पल बदल सकती है थंडा बानी और गरम प्रेसकपडों की सारी सलवटे निकाल देती है ऐसे ही ठंडा दिमाग और उर्जा से भरा हुआ दिल जीवन की सारी उल्जन मिटा देते है सुष्टी कितनी भी परिवर्तित हो जाए फिर भी हम पूर्ण सुखी नहीं हो सकते पर दुष्टी थोड़ी सी परिवर्तित हो जाए तो हम कितने सुखी हो जाते है